कुछ लोग मानते हैं कि जब तक वे इश्वर की पूजा करते हैं और जो भी वे मानते हैं उनका अभियास करते हैं, वे स्वर्ग में जाएंगे, सैलन लेकिन हाकिकत में भगवान में बुराई रोखने के लिए एक रास्ता बनाया, ये इश्वर ने कहा, मैं रास्ता हूँ, ये केवल लिश्व के खून की शक्ती में विश्वास के माध्यम से है कि हम बुराई करना बंद कर सकते हैं, बहुत से लोग इस पर विश्वास नहीं करते हैं, इसलिए उनका मानना की मुक्ष सिर्फ भार में क्या, इबराहिम से उतरने की जीवन शेली है, उन्होंने पूरे सुसमाचार को कभी नहीं सुना है, जिसे मैं आपको पूरा सुसमाचार बताना चाहता हूँ, सेल पुराने नियम में, लोग पाप के बंधन से मुत नहीं थे, लेकिन जब भी वे अपने बुरे व्यवहार कर स्व करेंगे, सेल लेकिन क्रूस पर इशू की मृतियों के बाद हमें एक बेहतर वजा मिली, अब हमें हर बुरे काम के बाद बलदान नहीं करना है, क्यूंकि अब विश्वास की माध्यम से कि हमारे शरीर को क्रूस पर चड़ाया गया है, और अब इशू हमारे अंदर जिंता है अब हमें भगवान के खिलाफ पाप नहीं करना है, सेल पॉलस ने नए नियम में कहा कि बैल और बक्रियों का फूंग लोगों को पाप करने से कभी नहीं रोक सकता है, वह इस तत्य का जिक्र कर रहे थे कि हर बार जब लोगों ने भगवान को जानगरों का त्यार किया, तो लेकिन उन्हें अभी तक भगवान से खृपा प्राप्त नहीं हुई थी, सेल जब ये शुक रूस पर मर गया, तो अधिनियम ने हमें खृपा दी, अनगरह शक्ती है, बैया तब होती है जब भगवान हमें माफ कर देते हैं, लेकिन नए वाचा में, हमें बुराई के बनाता है, सेल भगवान के पास एक बेटा ये शु है, कि एक बेटा अपने पिता का अनुदरन करता है और कहता है कि उसके पिता क्या कहते हैं, एक सचा बेटा अपने पिता की दाहिनी भुजा की तरह है, भगवान पुनरुत पादन नहीं करता, क्यूंकि वह परिपून औ और तरीकों को लाने के लिए मानु रूप में पृत्वी पर आए था ये इशन आपट की दाहिवी भुजा की तरह हैं और नुमेशा कहता है कि उसके पिता ने उससे क्या कहा है सेल ईशू और इसके पिता एक हैं, ईशू ने इंसानों के अस्तित्व से पहले अपने पिता के साथ सब कुछ बनाया क्यूंकि एक अच्छा बेटा अपने पिता के साथ काम करता है, वह हमारे साथ पीड़त होने के लिए मानव रूप में पृत्वी पर आये और हमें स्वर्ग में जाना चाहते हैं, इसाई ईशू से प्यार करते हैं, क्योंकि वे भगवान से प्यार करते हैं, सेल भगवान के रूप में सम्मान करते हैं, कि वे उसे प्यार करते हैं, रॉम्यो आर्ट, हमें बताता है कि जो भी भगवान के पूत्र का समान करता है, वह भगव के परिवार में अपनाया जाएगा से लोगben में जाएगा इसमें एसे लोग भी शामिल हैं ऐसे बोले आप वह आंकी वंचज्य का सुमान करते हैं बेन्हें परिवार में रहने से अलग ऑन जैसा कि ये इशु ने 15 जौन में दृष्टांत में बताया था वे स्वर्ग में नहीं जाएंगे। सेला इसका कारण यह है कि हमें ये इशु का पालन करना चाहिए क्यूंकि वह इश्वर का पुत्र है। तो भगवान हमें अपनाया बेटा और बीटियों के रूप में स्विकार नहीं करेंगे। बंधन से कभी नहीं बचा सकता था, सेला अपने नियम, मैं देखेंगे कि इर्शू और प्रेरेतों ने कभी दावा नहीं किया कि इर्शू हमें नरक से बचाएगा, शैतान और उसके स्वर्टूदों के लिए भगवान द्वारा नरक बनाया गया था, और नरक कभी गायब न नहीं होगा, यह हमारे दुश्मनों को नश्ट करने और दंडित करने के उद्देश से बनाया गया था, शैतान और उसके राक्षस हमारे दुश्मन है, भगवान की योजना हमेशा हमारे दुश्मनों को नश्ट करने के लिए रही है, जो कि भगवान के दुश्मन भी है, स क्या रखते हैं, हमें मुक्ष से रखना चाहते हैं, यह इशु हमें पाप के बंधन से बचाने के लिए मर गया, अगर हम बुराय करना जारी रखते हैं, तो हम भी नरक में जाएंगे, सलहर कोई जो भगवान के खिलाफ पाप करना जारी रखता है और पश्चाता आप नहीं करेगा, जिसमें राक्षसों और राक्षसों और लोगों को शामिल किया जाता है, वे सभी भगवान के दुश्मन हैं, यह कभी भगवान का इरादा नहीं था कि हम बुराई का पालन करन जारी रखेंगे और हमारे दुश्मनों के रूप में नरक में जाएंगे, लेकिन क्यूंकि बहुत से लोग पश्चाता आप नहीं करना चाहते हैं और भगवान की खुपा और इशु मसी के खून की शक्ति के बारे में नहीं जानते हैं, वे बुराई का पालन करना जारी र मतलब यह नहीं है कि आप पुराई करने के लिए कभी भी परीक्षा नहीं ले सकते, लेकिन ये शु मसी और पवत्र आत्मा की शक्ति के साथ, आप हमेशा उस प्रलोभन का विरोध कर सकते हैं, पाप का विरोध विश्वास का एक अदिनियम है, यह कभी भी मानुव प्रया पूछ सकते हैं कि भगवान पिता, पुत्र और पवत्र आत्मा कैसे हो सकते हैं, मनुश्य भगवान की शवी में बनाए गए थे क्योंकि मनुश्यों में आत्मा शरीर और आध्यात्मिक भी होते हैं, हमारी आत्मा हमारे व्यक्तित्व और चरित्र है, भगवान की आत्मार के रूप में उनकी पहचान में है हमारा शरीर हमारा भौतिक हिस्सा है भगवान के पुत्र गीरिशु एक शरीर में पृत्वी के रूप में दिखाई दिया सेल हमारी आध्यात्मिक पहचान अच्छे और बुरे के बीच का आंतर जानता है और यह अच्छा या बुरा चुनता है जानवरों की एक आक्मा है जो उनका व्यक्तित्वर है और एक शरीर है लेकिन जानवरों का कोई आध्यात्मिक नहीं है मनुश्य पाप कर सकता है क्योंकि मनुश्य बुराई चुन सकते हैं लेकिन जानवर पाप नहीं कर सकते क्योंकि जानवर बुराई या अच्छा नहीं चुन सकते हैं भगवान पवित्र आपना है क्योंकि भगवान हमेशा अच्छी चीज़ें करता है सेल बहुत से लोग अप जीवे भगवान के खिलाफ पाप करना बंद नहीं कर सकते क्यूंकि उन्होंने केवल अपने मानविये प्रयासों के साथ भगवान के खिलाफ पाप करना बंद करने की कोशिश की है, बुरे खृतियों के खिलाफ मानव प्रयास प्रभावी हैं, ये इशू के खूम में विश् सेल येशु ने कहा कि जब हम मानल प्रयास से जीते हैं तो हम प्रलोभन के प्रती अधिक सनवेद अन्शील होते हैं, येशु ने फिरीसियों से कहा कि वे अप्ती सनवेद अन्शील थे क्यूंकि वे भगवान की शक्ती में विश्वास नहीं करते थे, येशु ने उनसे कहा, आप भगवान की शक्ति या भगवान की शक्ति नहीं जानते हैं आजकल कई लोगों के लिए यह मामला है वे शास्त्रों या भगवान की शक्ति नहीं जानते हैं सेलर और लिरिशू का यही अर्थ था जब उसने फिरीसियों से कहा कि उन्हें शास्त्रों को नहीं पता था, फ्रीसियों ने हर समय शास्त्रों का अध्यन किया लेकिन वे विश्वास नहीं करते कि वास्तव में शब्त क्या कह रही हैं, इसका कारण यह है कि पश्चिम में अधिकांच शिसाई बुरी चीजें करते हैं क्योंकि वे फ्रीसिया की तरहें हैं जो शास्त्रों को नहीं जानते थे, सछे उनका मानना कि वे इसाई हैं लेकिन वे बाइबल नहीं पढ़ते हैं या जानते हैं कि यह क्या कहता है, उनका मानना कि जब तक वे चच जाते हैं, वे बुराई करते हैं, पर ये सच नहीं है, शास्त्रों का कहना है कि अधीवे बुराई करते हैं, तो कोई भी स्वर्ग में नहीं जाएगा, सेलर रॉमियो, आठ पच के 35 मिनिट कहता है कि ये इश्वर के विरुद पिछले पापों के लिए क्रूस पर मर जाता है, अबा विश्वास के माध्यम से भगवान के खिलाफ पाप करने से रोकता है, यह भगवान से जमतकार है, पुराई का प्रतिरूध मानफ प्रयासों के माध्यम से कभी नहीं किया जा सकता है, यह गेवल भगवान की शक्ती में विश्वास के माध्यम से हो सकता है, सेलर रॉमियों स्वाफित के अध्याय छेह में पूलूस हमें बताता है कि बपातिस्मा क्या है बपातिस्मा विश्वास का एक अदिनियम है जिसमें हम पूरी तरह से भगवान के खिलाफ पापों के खिलाफ परश्चाताब करने के लिए प्रतिवद्ल हैं पौलूस Voice ने इसे स्वार्थी इ विश्वास करते हैं और ये विश्वास को हमारे अंदर जीवित रखने के लिए प्रतिवध्र हैं, बपातिस्मा विश्वास का एक कारह है जिसमें हम हमेशा के लिए अपनी स्वार्थी इच्छाओं के लिए मर जाते हैं और कभी भगवान के खिलाफ आप पर वापस नहीं ये श्वास जाते क्या आप जानते हैं कि ये शॉमसीह हमारे बीतर क्यों रहना चाहिए। सेल ऐसा इसलिए है क्योंकि ये शुमसीह एक मात्र ऐसा व्यक्ति है जो भगवान के खिलाफ पाप नहीं करता है, कोई भी मनुष्य इस्वास के विरुद पाप नहीं कर सकता है तो वहाँ आपके दिमाद आपके दिल को बदलता है औरुये आपको बुरी एकषाओं का विरोध करने की शक्ती देता है यही कारण है कि 22 मामोक्ष न का एक अनिवारया हिस्साए सैलमानफ मांस हमेशा पाप करेगा यह पाप करना बंद नहीं कर सकता है यही कारण है कि पॉलस नई हमें बुरी इक्षाओं को क्रूस पर चड़ाने के लिए कहा था यही कारण है कि इशू ने हमें अपना क्रॉस लेनी के लिए कहा जिसका आर्थ है कि हम अपनी बुरी इक्षाओं से मर जाते हैं जब तक हम स्वार्थी इक्षाओं के लिए मर जात कि यीशू आपका स्वामी होगा, आपको अपनी सारी सांसा रख इच्छाओं को छोड़ देना चाहिए और फिर यीशू आपका इश्वर होगा, बहुत से लोग यह नहीं जानते हैं, यीशू ने कहा कि हमें यह दिखाने के लिए यीशू से प्यार करना चाहिए कि हम और उसे अस्विकार करता है वह भी उस पूत्र के पिता से नफ्रैक करेगा, सेल क्यूंकि एक सच्छा पिता अपने बेटे से प्यार करता है, तो यदि आप यह इशू को अपने भगवान नहीं कहते हैं, तो आप पिता भगवान को अपने भगवान के रूप में नहीं और ये इशू आपके अंदर जिनता है विश्वास आसान है विश्वास सर्फ विश्वास करने का फैसला कर रहा है एक बार हम कुछ मानते हैं हम इस पर काम करते हैं मैं आपको बताता हूं कि विश्वास कितना आसान है जब आपने पहली बार यह मानना कि दुनिया गेंद की चुरेहे गौल है, तो यहाः क्तना मुश्किर था, काफि मुश्किर नहीं है। सेल आपको अभी बताया गया था कि दुनिया दौर है और फिर आपने इसे मानना है, इस तरहीं में विश्वास काम करता है। विश्वास तब तक तक कमजोर नहीं है। processing की कि सच क्या है? यह सच है कि दुनिया दौर है. हाला कि आप इसे अपनी इंद्रियों से नहीं देख सकते हैं या मैंसوس नहीं कर सकते हैं. यह भी सच है कि यह इश्व इश्वर का पुत्र है और एक इश्वर के साथ है. भले ही हरकोई इसमे विश्वास नतरे. साला सेल आग में आपको बता रहा हूं कि विश्वास एक आध्यापमिक बात है और जब आपको आध्यापमिक विश्वास होता है कि आपकी मानगी इच्छाओं को क्रूस पर चड़ा आ जाता है और ये इशे आपके भीपर जीवित है, तो यह आपके जीवन में एक वास्तव विक्ता बन जाता है, सेलर जब आप मानते हैं कि आप दुनिया की उन इच्छाओं के लिए मर गए हैं और मानते हैं कि ये इशू आपके अंदर जिनता है, यह एक कलपना नहीं है, बाल की एक वास्तविक्ता है, जो पूरी तरह से आपके जीवन को बदल देती है, सेलर केवल विश्वास की पसंद बनाने का मामला है, क्यूंकि कई लोगों ने पहले से ही एस्वी कार करने के लिए चुना है कि भगवान असली और पवत्र है, अब जब आप पूरे सुस्समाचार को जानते हैं, तो आप पूरे सुस्समाचार पर विश्वास कर सकते हैं, सेलर यह ग्यान गेरी इसायों को भी बताता है कि जो कोई भी पाप जारी रखता है, वे फिर से बैदा नहीं हो सकता है, अब हम सभी ने भगवान के खिलाफ पाप किया है, लेकिन ये इश्वी केवल उन लोगों की निंदा करता है, जो भगवान के खिलाफ पाप करना जारी नए नियम में कई बार उन्हों कर विश्वास की कमी स्वर्ग में नहीं जाएंगे ऐसा इसलिए नहीं है क्यूंकि इस यूशू हमसे नफरत करता है, ऐसा इसलिए है क्यूंकि उसने हमें प्वित्रषर होने का मार्ट बनाया और अनेतिक लोगों को स्वर्ग में रहने की इजाज़द देना संभव है, स्वर्ग क्या आप जानते हैं कि भगवान के लिए स्वर्ग में अन्याएं की अनुमती क्यों असंभव है? ऐसा इस लिए है क्योंकि यदि इश्वर अनैतिक लोगों को स्वर्ग में जाने की इजाज़त देता है तो स्वर्ग सिर्फ एक और पृत्वी होगी या फिर भी स्वर्ग में समान समस्या हैं जो पित्वी के पास हैं धर्ती पर हिंसक लोग हैं लेकिन कोई भी हिंसक लोग स्वर्ग में नहीं जाएंगे सेल वीशी ने हमें प्रवित्र हने का मार्ट दिया ताकि हमस्वर्थ में जासा कि हमें अपने तरीके से विश्वास करना जाहिए कि उसने हमें बाईवल में सिखाया और हमें उसके मार्ग का पालन करना होगा मैं आपको नए नियम को पढ़ने और विश्वास करने के लिए चुनौती देता हूँ कि शब्दों का क्या आर्थ है सेला पवित्र आत्मा से अपनी आखे खुलने के लिए कहें ताकि आप देख सकें कि पेच पर शब्द क्या कह रहे हैं क्यूंकि पूरे बाई बल्गरंथों में हमें भगवान के खिलाफ हमारे पापों से पश्चाता करने के लिए कहा जाता है और हमें पूरे बाईबल गरंथों में बताया जाता है कि आप भी नहीं स्वर्ग में सेले नए नियम के दौरान हमें चेतावी दी जाती है कि नरत वास्तविक है और यह हमेशा के लिए है और सभी दुष्च करता लोग और राक्षितों के साथ वहां जाते हैं अबाईबल में विश्वास करो और यरिशू मसी के मार्ग का पालन करें यरिशू आपको प्यार करता है वहां आपको पश्चाता आप करने के लिए कहता है कि वहां आपको प्यार करता है और स्वर्ग में तुम्हारे साथ हनंत काल बिताना चाहता है अगर यर अस्तव में फिर से बैदा होते हैं, हम इसे जानते हैं, हम एक पूरी तरह से नया प्राणी बन जाते हैं, पुराने व्यक्ती की तरह कुछ भी नहीं, हमारी पुरानी इच्छाएं दूर जाती हैं और ये इच्छाएं को ये इच्छाएं से बदल विता है, हम पुरा इसे बहुत घुर्णा करते हैं हम जीवन के पुराने तरीकों और समय के साथ कभी वापस नहीं जाते हैं हम बहतर सीखते हैं कि हमेशा बुराई का विरूद कैसे करें और गिर्शू के विश्वास में विश्वास करें सेल यह मुक्ष का चमतकार है जी सस्क्राइस पूरी तरह से आपके जीवन को बदलता है और आपको एक उदेश्य देता है अब पूरे सुस्वाचार में विश्वास करो अपने पापों से पश्चाताप करें मान वीजिए कि यह इश्व में आपके लिए आपसे मुक्त होने का एक तरीका बनाया है और इस नए जीवन में विद्धी